आज आपकी होस्ट अमारा रबानी आजाद किश्मीर की आजाद थिजाओं जकोटी चाते वे रास्ते में इस जगा पर रुकते वे एहसास हो राता कि खुडा ने जन्नत दुनिया में ही दे दी है लेकिन हम इस जन्नत की भी रखवाली नहीं कर सके हैं या शायद हम जो कोशिश कर रहे उसमें कहीं कमी है कमی वहाँ पर है जहाँ यहांपे आने वने लोगों को फैसिलिटीज नहीं दे पारें जो देनी जाही है कमی वहाँपे है जहाँ पर स्यासी सर्गरमियां सिर्फ जात्ती मेफाद के लिए महरून मिनत रहते गी है ये कहरा चाहिए कि वो जाती मिफाद सिर्फ अपने आप को देख कर बनाए जाते हैं वो इस इलाके को आजाद कश्मीर को इसकी लोगों को इसकी खुबसूरती को देखकर नहीं बनाए जाते हैं कुछ डिवेलप्मेंट जो हुई है उसका भी तथकरा करेंगे आगे चलके देखेंगे और भी हसीन वादियों में हसीन लोगों को हसीन व्यूज और बहुत से चीज़े लेकि इसके सास्थ बताथे चले हैं आपको कि इसके हुसन को बरकरार रखना है तो आपने और मैंने रखना है कता नज़र इस से कि मैं कौन हूँ सिर्फ ये देखते हुए कि ये हमारा है अगर हम claim करते हैं कि ये हमारा है तो अपनी चीज़ को कैसे सबालना है ये हमें मालुम होणा चाहिए इस खुबसूरत मंज़र को देखते होए यकीन कीजिए ऐसा मालुम होता है कि अगर अबकी बार से कोता ही हुई तो यकीन कीजिए उन असलों के साथ कोताई होगे सर्फ इसलिए नहीं कि ये हसीन बहुत है इसलिए कि ये जिग्राफिक ले भी पुलिटिक ले भी बहुत ज़्यादा एहम है ये मैं आप सब जानते हैं इसलिए शायद 12 रहा यहां आना चाहते हैं दुन्या को और लोगों को बताने के लिए कि ये जन्नत नजीर हमारी है और हम आपके हैं हम इसको समालना जानते हैं लेकिन इसकी बात पहुचाने के लिए शायद बहुत से कम लोग हैं जो यहां पर आते हैं हम बारहा यहां पर आए और अब भी यहां पर आए हैं कि शुरुआत कर रहे हैं इस वादी की इस दरीया के साथ और आगे चलके बाकी कि दावादी को भी आप से शेयर करते हैं जी पूछते हैं कश्मीर के लोग क्या सोचते हैं और क्या कहते हैं और इसके बाद निकमादाब कि दावादी के रहे हैं लोगों के क्या मुराल है ये उनसे जानते हैं जी क्या कहते हैं अभी पिछले दिनों जो बहुत ही इश्तियाल अंगेज शेलिंग हुई हिंदोस्तान की तरफ से उसके बाद कुछ खौफ आगया आप लोगों में जी जी जो लाइन आप कंट्रोल के लोग हैं उनमे तो ज़्यादा खौफ वाई रास है ना हम तो थोड़े पीछे बैक बे रहते हैं उस वह से और फिर भी वह इमत वाले लोगों के साथ बैक खड़े हुए हैं वह पॉज की तरफ से क्या आप लोगों के इंस्ट्रक्शन थी आर्मी क्या जब चै़ रही थी जब शैलिंग बहुत जयादा हो रही थी यह जब यह नहीं तो अब की बार भी ऐसा ही इंशाधलाल मैशा होता रहेगा और यहां थाइगा ऐंदभी बहुर्ष युक्री हमारसद कर दिए पाकिस्तान को सारे मौसम सारे सीजन्स दिये हैं लेकिन सब्सक्राइब गर्मी उकिस्मीर में सयाह दूर दूर से आते हैं लेकिन उनके लिए क्या फ कि अगर आप खुद इस चीज़ का विजट करें कि कौाले पुल के कितना रच मिलेगा उसकी बनिस्बत हमारे जितने भी लोगों ने ने नीलम वैली का रुख किया पीर चनाजी के मकाम का रुख किया जैलम वैली का रुखाई तक किसी ने नी किया इंताइग उपसूरत जग लीपा टनल की फौरन मंजूरी दीजाए आपका अगर लीपा टनल बाल जाता है तो लाखों के हसाब से टूरेस्ट हर साल यहां पे आएंगे अज़ाद किश्मीर के अचा तो यह वाली जो तमाम मांगे सबसे पहर तो यह कि जो आप कहते हैं को हाला सी बता दिया जाता है क मकामी जो वाँ पे होटल्स वाले हैं वो उनको रोख देते हैं आगे जाने से और उसकी वज़ा यह है कि वो अपना बिजनस मेंटेंस मेंटेंस के बारे में या आगे तक और भी गेस्ट हाउस और इस तरह की चीज़े मेंटें करें ऐसी कुई डिमांड्स आप कर चुके है जो पी टूरेस्ट पाकिस्तान से आता है वो खाली रोड एकसेस के करीब जाता है रोड एकसेस है बायर नहीं जाता है अगर आप पीर चनासी के मकाम से तक्रीमां तीन चार गंटे पैदल के मकाम पैदल सफर करना शुरू करें तो आपको इंताई खुबसूरत जगे मिलें आपको क्या लग रहे है के यहां इण पर डिवलिप्मेंट इंफ्रॉस्टुक्शर की रोड की नहीं है या ब्रेजिस नहीं है या पिर उनको आवेरनिस नहीं है या किया आपको लगता है पहला काम क्या ओर ना चाहिए इणर्बसुटे कि अज़ जब भी किसी भी नहीं आरे क्योंकि उनकों कोहाला से आपने बताया कि पहले ही मना कर दिया जाता है। एक यह जो आप कौॉला रोड देख रहे हैं और यह जेलम वैली जो बार देख रहे हैं यह तो जलजले के बार दोबे और आप इसके अलावा किसी साइड एरिया में जाएं तो आपको रोड को इंदाजा ओजाएगा कि आपर रोड किससमी नहीं है। कौन से अलाके ऐसे हैं जहां की रोड्स की देवलप्मेंट की आशड जरूरत है। आप जैलम वैली के किसी चनारी से आगे चले जाएं, आप पीर चनासी की तरफ चले जाएं, आपको तमाम रोड्स खंड रात में नदर आएंगे। बहुत शुक्रिया। दैवलप्मेंट की जहां बात करते हैं, आप पूरे पाकस्तान में दैवलप्मेंट के तरकी के बहुत से मनसूबे चल रहे हैं, शीपैक को लेके जहां बहुत पुलिटिसाइज किया गया। पर हम जानते हैं कि वो पुलिटिसाइज होने के बाद आज आगाही रख चुका है कि वो मुल्क के लिए बहुत कारेखेर लेके आ रहा है हमने कैसे उसमें से अपना हिसा लेना है अब ये सवाल है ये अपनी नौयत का एक बहुती मुन्फृद प्रोजेक्ट है जहा हम बात करते हैं इस प्रोजेक्ट की तो इसकी मुन्फृद नौयत की यकीन दहानी इस तरह होती है कि ये जितनी मेगा हट्स की बिजली प्रॉआइड करेगा उसके बाद जब हम देखते हैं कि नंदी पूर प्रॉजेक्ट जो नाकाम हो चुका था और उसकी बहुत सी वजुआत सियासी भी थी और तक्नीकी भी थी लेकि नीलम जहलम प्रोजेक्ट जो के हम देख रहे हैं कि यहाँ पर बड़े जोरोशोर तरीके से चल रहा है लेकिन उसकी काम्याबी का सहरा ना सिर्फ यह के टेक्निकल लोगों के हाथ में बलकि पिलिटिकल लोगों के हाथ में भी है क्योंकि जहां नंदीपूर प्रोजेक्ट को खो चुके हैं वहां नीलम जहलम प्रोजेक्ट को पाना चाहते हैं इसके साथ साथ चाहते हैं कि और भी ऐसे बहुत से प्रोजेक्ट चलते रहें कश्मीर में भी और बाकी एहसों में नीलम जैलम प्रोजेक्ट के बारे में किश्मीरियों की आम आदमी की क्या राय है वो क्या सोचता है इसके बारे में क्या मिलेगा इससे और कितनी तरक्य आ सकती है ये जानते है जी बाबाजी क्या कहते है नीलम जैलम प्रोजेक्ट कैसा प्रोजेक्ट है बहुत अच्छा है, काम बहुत तेजी से हो रहा है, और जो भी बेरुगज़ार लोग है, उनके लिए रुगज़ार काफी है, सुलत है, इसमें कोई शक नहीं है, अच्छा काम है. यह आपको क्या लगते हैं, कि शाम यों की लिए और पूरे पाकसतान के लिए एक अच्छा प्रजेक्ट फाबत होगा? कि ये बिल्कल प्रोजेक्ट थालिए तभी जी सब लोग शामल हैं पाक्स्तान के लाखे सब पकिसान और कश्मीर के लोग जो लोग है न सब शामल है विच यह वरे इंचार्ड वह इसके बारे में जो नेगटिव रहे रखी जाती है कि यह शाहिद प्रजेक्ट ठीक नहीं है या पर इससे लोगों को किश्मीरियों को कुछ नहीं मिल रहा यह सब गलत बात है यह बात बिलकुल दरुस्त है कि जो चीज घर में बन रही है तो कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा यह बड़ी मासूम सी बात है कि जब मा बवर्ची खाने में हंडिया बनाती है तो थोड़ा ही सही घर के हर फर्द को घर के हर बच्चे को जरूर कुछ ना कुछ मिलता है यह एक मासूम आदमी यह बजूर्ग हमें समझा गया है कि कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा आज तरक्की की जिन मनाजल को पाकिस्तान कश्मीर तै कर रहा है उसमें सब को हिस्सा सब पाकिस्तानियों को सब कश्मीरियों को हिस्सा जरूर मिलेगा आज आज आपकी होस्ट अमारा रबानी आजाद कश्मीरियों की आजाद फिजाओं में चकोटी जाते हुए रास्ते में इस जगा पर रुकते हुए अहसास हो राता के खुदा ने जन्नत दुनिया में ही दे दी है लेकिन हम इस जन्नत की भी रखवाली नहीं कर सक रहे हैं या शायद हम जो कोशिश कर रहे हैं उसमें कहीं कमी है कमी वहाँ पर है जहां यहां पर आने वने लोगों को फैसलिटीज नहीं दे पारे हैं जो देनी चाहिए कमी वहाँ पे है जहां पे स्यासी सरगर्मिया सिर्फ जाती मफाद के लिए महरून मिन्नत रह गई है यह कहरा चाहिए कि वो जाती मफाद सिर्फ अपने आप को देख कर बनाए जाते हैं वो इस इलाके को आजाद कश्मीर को इसके लोगों को इसकी खुबसूरती को देखके नहीं बनाए जाते हैं कुछ डिवलेप्मेंट जो हुई है उसका भी तथकरा करेंगे आगे चलके देखेंगे और भी हसीन वादियों में हसीन लोगों को हसीन व्यूज और बहुत सी चीज़े लेकि इसके सासथ बताते चले आपको कि इसके हुसन को बरकरार रखना है तो आपने और मैंने रखना है कता नज़र इस से कि मैं किश्मीरी हूँ कता नज़र इस से कि मैं कौन हूँ सिर्फ ये देखते हुए कि ये हमारा है अगर हम क्लेम करते हैं कि ये हमारा है तो अपनी चीज़ को कैसे सबालना है ये हमें मालूम होना चाहिए इस खुमस्ऽबत मंदर को देखते है यकीं कीजिए ऐसा मालूम होता है कि अगर अब की बार इसके साथ कोता ही हुई तो यकीन कीजिए उनसेलों के साथ कोता ही होई खर इसलिए नहीं कि ये खसीन बहुत है इसले कि ये जिग्राफिक ली भी, पुलिटिक ली भी बहुत ज़्यादा एहम है ये मैं आप सब जानते हैं इसलिए शायद बारहा यहां आना चाहते हैं दुनिया को और लोगों को बताने के लिए कि ये जन्नत नजीर हमारी है और हम आपके हैं हम इसको समालना जानते हैं लेकिन इसकी बात पहुचाने के लिए शायद बहुत से कम लोग हैं जो यहां पर आते हैं हम बारहा यहां पर आए और अब भी यहां पर आए हैं इस वादी और इस ठंड़क को महसूस करके इसके लोगों की मासूमियत को देखके दिल चाहता है कि यहां पर आते रहें बाते पहुचाते रहें और सुनते रहें इस दरिया का शोर, इस फिजा का शोर, इस हवा का शोर आज की प्रोग्राइम की शुरुआत कर रहे हैं इस वादी की इस दरिया के साथ और आगे चलके बाकी किद अबादी को भी आप से शेयर करते हैं जी पूछते हैं कश्मीर के लोग क्या सोचते हैं और क्या कहते हैं यूजसी पे होने वाली शेय्लिंग के बाद जोहालिया यूजसी पे शेयलिंग हुई और उसके बाद देखा गया के सुरक जंडे लहराएगए और जवाबी कारवाइभी की गई लोगों के क्या मुराल है ये उनसे जानते हैं जी क्या कहते हैं अभी पिछले दिनों जो बहुत ही इश्तियाल अंगेज शेलिंग हुई हिंदोस्तान की तरफ से उसके बाद कुछ खौफ आगया आप टोगों में जी जी जो लाइन आप कॉंट्रोल के लोग हैं उनमे तो जादा खौफ हो रहा से ना हम तो थोड़े पीछ क्यालिंग बहुत जादा हो रही थी एलो सी फोज की तरह से कोई यह थी कि आप हमारे साथ खड़े रहें जटे रहें खोज ने काया आप सबसे कामले इंशाला इमत से कामले हम आपके साथ खड़ें जितना भी ऐसा कुछ होता है उसके बाद किश्मीरी जो हैं अपनी जगा जितने हैं लेकिन सब्दी हो गर्मी हो किश्मीर में सयाह दूर दूर से आते हैं लिकिन उनके लिए क्या फैस्सिती ने ये पुछते हैं यहां कि लोगों से जी क्या आपको क्या लग़ रहें कुछ कमी है यहां पे अभी गौवर्मेंट की तरफ से काफियत तक कमी है से अगर आप खुद इस चीज का विजट करें कि क्वाले पुल के करीब कितना रच मिलेगा उसकी बनिस्बत हमारे जितने भी लोग उनने नीलम वैली का रुख किया पीर चनाजी के मकाम का रुख किया जैलम वैली का रुखाई तक किसी ने नी किया इंताई खुब सुरत तो यहां पर आएंगे जाद किश्मीर के अचा तो यह वाली जो तमाम मांगे सबसे पहर तो यह कि जो आप कहते हैं कि कोहला सी बता दिया जाता है कौन बताता है कि आगे कुछ नहीं है देखने लाइक जो मकामी टुरेस्ट है या मकामी जो आपर होटल्स वाले हैं वो उन कोई दिमांड आप कर चुके हैं कर्मिन से गवर्मेंट से आलरेड़ी यह डिमांड दो चुकी हैं चुके यह जाद किश्मीर का सबसे खुबसूरत तरीन आई रही है जो भी टूरेस्ट पाकिस्तान से आता है वो खाली रोड एकसेस के करीब जाता है रोड एकसेस बाहर न क्या है या क्या आपको लगता है पहला काम क्या होर ना चाहिए अवेर्नस बैसिकली मैडम बात यह है कि जब भी किसी भी कम्यूटी में आप करें के वो सिकसेस की तरफ जाएगी तो बैसिक इंफरस्ट्रुक्चर वहां पे जरूर और चाहिए और अज़ाद किश्मीर के अ और नीलम वैली रोड देख रहे हैं यह तो जलजले के बाद डिवेलब होई है आप इसके अलावा किसी साइड एरिया में जाएं तो आपको रोड को खुद अंदाजा हो जाएगा कि आपर रोड किस किसम लिए है तो कौन से अलाके ऐसे हैं जहां कि रोड की डिवेलिपमे के तरकी के बहुत से मनसूबे चल रहे हैं सी पेक को लेके जहां बहुत प्लिटी साइज किया गया वह हम जानते हैं कि वह प्लिटी सायज हुने के बाद आज आगाही रalis रक चुका है कि वह मुलक के लिए बहुत कारेख खैर लेकी aja औ रहा है कि यह जितनी मेगा हट्स की बिजली प्रोवाइड करेगा उसके बाद जब हम देखते हैं कि नंदी पूल प्रोजेक्ट जो नाकाम हो चुका था और उसकी बहुत सी वजवात सियासी भी थी और तक्नीकी भी थी लेकि निलम जहलम प्रॉजЕक्ट जो के हम देख रहे हैं کہ यहाँ पर बड़े जोरो शोर तरीके से चल रहा है लेकिन उसकी काम्याबी का सहरा ना सिरूप ये के टेखनीकल लोगों के हाथ में बलकि फिलिटिकल लोगों के हाथ में भी है क्योंकि जहां नंदीपूर प्रोजेक्ट को खो चुकी हैं, वहां नीलम जहलम प्रोजेक्ट को पाना चाहते हैं इसके साथ साथ चाहते हैं कि और भी ऐसे बहुत से प्रोजेक्ट चलते रहें कश्मीर में भी और बाकी एहसों में भी नीलम जेलम प्रोजेक्ट के बारे में किश्मीरियों की आम आदमी की क्या राय है वो क्या सोचता है इसके बारे में क्या मिलेगा इससे और कितनी तरक्य आ सकती है ये जानते है जी बाबाजी क्या कहते है नीलम जेलम प्रोजेक्ट कैसा प्रोजेक्ट है बहुत अच्छा है, काम बहुत तेजी से हो रहा है, और जो भी बेरुगज़ार लोग हैं, उनके लिए रुगज़ार काफी है, सुलत है, इसमें कोई शक नहीं है, अच्छा काम है। आपको क्या लगता है, कि ये कश्मीरी यों के लिए और पूरे पाक्स findetौ इलिए, अच्छा प्रोजेक्त थाबित हो गा होगा। ऑगी बहुत लोग शामल पकिस्तान के लाचे सब के तक्रीबन पक्सान और कश्मीर के लोग जो लोग जो लोग वहां इसके बारे में जो मन्फी राय नेगटिव रखी जाती है यह शायद प्रोजेक्ट ठीक नहीं है, या फर इसे लोगों को, किश्मीरियों को कुछ नहीं मिल रहा है, यह सब घलत बात है। यह बात बिलकुल दरुस्त है, कि जो चीज घर में बन रही है, तो कुछ न कुछ जरूर मिलेगा। ये बड़ी मासूम सी बात है कि जब माँ बवर्ची खाने में हंडिया बनाती है तो थोड़ा ही सही घर के हर फर्द को, घर के हर बच्चे को जरूर कुछ न कुछ मिलता है। ये एक मासूम आदमी ये एक बजर्ग हमें समझा गया है कि कुछ न कुछ जरूर मिलेगा आज तरक्की की जिन मनाजल को पाकिस्तान कश्मीर तै कर रहा है उसमें सब को हिस्सा सब पाकिस्तानियों को सब कश्मीरियों को हिस्सा जरूर मिलेगा डॉक्र मुस्तफा बशीर साथ हैं मेले हैं पीमलन से उनसे बात करेंगे किश्मीर के हालात के बारे में आज़ स्यासी कैसी गहमागेमी उस बारे में डिवेलप्मेंट कहां पर पहुंची वो वादे कहां तक पहुंची जी रॉक्र साब हम आए थे पहले भी और देखे गए थे कि यहां पर जो स्यासी शूर है लोगों में वो नजर आया लोग बड़े खुश थे जितनी भी स्यासी गहमा गहमी दे जिन वादों के सहारे आए थे जो लोग पीमलन के जो भी गर्मेंट आई थी आज वो वादे कहां पहुंचे बिसमल्ला रखमान रहीं जी सबसे पहले की और उसके बाद आजाद कश्मीर के लोग उससे आपके समने है के बहुत ज्यादा मायूस नजर आए और उसका इजहार उन्हों ने अपने वोट की पल्चे की जरीए किया और मुस्लिग नून ने दो तहाई से जज़दा अक्सरियत हासल करके यहां पर हकूमत बनाई और उसके अंदर जो है वो हमारा ये चुके मुझफराबाद उसका बेस कैम्प है दूसरा था हमारा डिवलिप्मेंट आफ एजे के वो और थर्ड था गुड गवर्नेस अच्छा पहले पर ज़रा थोड़ी बात कर लगें मसला कश्मीर के बारे में आपने ये कहा कि मुझफरा ये है कि मुझफराबाद को बेस केम्प क्यू बनाया गया और दूसरा वो कुछ मुतमईन नहीं है सिचुवेशन से तो क्या वो लोग जो बाहर बैठे हुए हैं और किश्मीर के जो सिचुवेशन पूसे मुतमईन नहीं है क्या उनकी गैरतमेन अन्द सिचुवेशन थीक ह कि अपने क्वेस्टिन किया मुझफरावाद को बेस कैम्प की बनाए गया गया मुझफरावाद इस एक टॉने की वज़े से बेस कैम्प है क्वेस कैम्प इसका एक खिता इंडिया के पास कब्से में तुक्वे नौट डॉजिनल कैपिटल ऑफ जमू एंड कि अगर उनकी डि है वो है स्रीनगर बस किम क्या है बसकंप इस पहसा है कि वो खिता आजाद नहीं है यह वह किश्मीर कीवले खिखन्य के हाई से होगी को यहां से होगी वर्ना हमारा Members К합니다 कहाल से उस्रीन रखर है कल भी ऐस्कित्त ור आजाद होते हैं कैपिटल उस्री नगर उसमें तो किसी को कोई दूसरी राएए नहीं है कि हमारा जो मरकजी यह ते वो सरी नगर है लेकिन बेस कैम्प इस वज़ा से कि चुकर ये खिता आजाद किश्मीर जो है वो आजाद है और जो मगबुजा किश्मीर है उसमें लोग एषचाज कर रहे हैं किर लोगों ने कितने कितना सपूर्ट कियाए अभी दोबरार आप से ठीज केम का किरदार मुझावादे को कुशिश करने कुछ स्यासिदान suisse को कोफारी कटाईई हैं जिस की विए हम वो किरदार अदार नहीं कर पाए अब देखिए हम इन्शालला international Kashmir Conference कर रहे हैं मजफराबाद में एक दो माह के अंदर अदर रएंज हो रही है वह इसलिए कर रहे हैं किसकी मरकजियत बताना चाह रहे हैं कि कश्मीर का इश जो है मजफराबाद से बैठके वह हलो का देखा हम इसलाबाद से करते हैं साबाद तो हमारा जो है वो देखें जो पाकिस्तान है वो हमारा वकील है बैने लगवामी दुनिया में अक्वामी पाकिस्तान हमारा वकील है तो उसको भी उसके लिए भी जब मुझाफराबाद को मरकजियत देते हैं तो उनके लिए भी असानी हो जाती है और कश्मीर का एक में मसला कश्वीर को डाला वरना आप पुराने मैनिफिस्ट उठा के देख लें उसमें यह चीजें नहीं होती थी अच्छा डॉक्टर साइब यह युए नो में होने वाली हमारे लोगों ने जदोज़द की और उस जदेज़द के नतीजे में हमारा यह खिता जब अज़ाद हुआ तो उसके बाद इंडिया ने शोर मचाया और वो खुद यूनाटिड नेशन में गया यकंब जनवरी उनीस सो अटालीस में इंडिया खुद यूनाटिड नेशन में जाता है और एपरेल में एक resolution पास होता है और जिसे जो 1948 में वो उन्होंने resolution किया और उसके तहट एक फैसला होता है जिसमें पांच मुमालिक मुबसर की हैसियस से यहां आते हैं और उसमें एक फैसला होता है कि जनाब free and fair election होगे अच्छा उसका लफ प्लैबिसाइड बनके सामने तो आ गया अच्छा अब सतर साल अलमोस्ट हो गए तो उसके बारे में अब कोई एसी तगदो है जो देखी जैसे आसी सता प्लैबिसाइड के लिए तो हमने तो आजाद किश्मीर ने पाकिस्तान तो हर वक्त त्यार है हमारी तरफ से तो कोई है नहीं हम तो हर बार लेके जाते हैं कोईमत एद्दा में हमारे जो वजिर आदम साब हैं उन्होंने तीन बार कोईमत एद्दा की जनरल से खताब किया है और मिया नवाशीव साब ने तीनों बार मसला किश्मीरी को ज्यादा टच किया है और हम तो यह कहते हैं भाई इसको इंडिया लेके गया है इंडिया ने खुद ही यह फैसला करा है कि फ्री एंफेर जो है वह आपका करो हैं अब देखें मुझे बताएं इंडिया से अब आवाज आ रही है पाकिस्तान जिंदाबाद की इंडिया में लोगों को अब स्री नगर में जो आपने तीन माह से लोगों को इस वकत कैद करके रखा है कर्फियों लगा के रखा है बावजूद इसके देखें जितनी बड़ी रेलीज हो रही है जितनी बड़ी डिमस्टेशन हो रही है उसमें एक ही नारा है कि पाकिस्तान से क्रिश्टा क्या ला इला मुहमैंद लिख लेला एक ही नारा है कि हम क्या चाहते है आजादी और एक ही नारा है कि हम पाकिस्तानी हैं पाकिस्तान हमारा है यह बंस्टिशनल पैकेज क्या डिमांड थी और कितनी पूरी हुए अच्छा अभी जो मिया नवाश्टीव साब ने मजफराबाद का दोरा किया मैं मिया साब का जाती तोर पर शुकर बजारूं कि यह 23 वाश्वा दोरा था उनके अपने इस अदवार में जो हमारे पिछले शायद अगर आप पीछे चले जाएं तो एक वजफराबाद में दो बार भी नाया होगा अपने पूरे अदवार में और NFC का हिस्सा नहीं थे अब मिल गया वो अख्तिया अब वो हमने पारलिमेंट के अब हम यह नहीं कह रहे हैं कि हमें अथार्मी तर्मीम के तैट NFC में लेकिन अब हमें बिठाया जाएगा वहाँ पर और दूसरा यह है कि हमने कंस्टूटेशनल पैकेज त्यार किया था उससे मिया नवाशीव साब ने मुकमल इत्तफाक किया है और इस पैकेज के बाद मैं आपको यकीन देनाता हूँ कि आजाद किश्मीर के लोगों की खुशाली आईगी यहां पर और जिस तरह अठारवी तर्मीम के बाद दीगर सुवजात को इक्तियारात ज्यादा मिलें सिक्योटी की सिच्वेशन आजाद किश्मीर में कैसी है पाकी प्रविंसिज के मकाबले में पाकिस्तान के इसको तो एक्जेम्पल के तोर पे पेश किया जाता है कि मदफराबाद में आज तक लाइन आडर सिच्वेशन कभी पेश नहीं आई कोई आपने देखा होगा कोई अच्छा ये वो अलफाज हैं जो हम बारहा सुनना चाहेंगे किश्मीर में अब आई हैं यही सुनने के लिए क्यूंकि पिछले दिनों हमने बहुत सी ऐसी बाते हैं जो शी नगर से सुनी में आक्टिपाइड किश्मीर से सुनी हिंदूस्तान से सुनी और उन्होंने को रिटेलियेशन के तौर पर ये सब कह रहे थे पिर महबूबा मुफ्ती मौतरमा की बेलफाज सुनने को मिले कि जितने भी मिसिंग परसन है मकबूदा किश्मीर के वह अजा किश्मीर में चले जाते हैं यह वहां से आते हैं तो ऐसी चीज़ों के बाद हम सुनना चाह रह सुनन का यह आलात है कि आप देख रही होंगी यहां ना कोई पुलीस कहीं नजर आ रही है आपको कहीं ने दिखा है कहीं आपने कुछ प्राइमिस्टर हाउस में एक बंदे को दिन ले गया तो वह मुझे कहने लगा सर इदर पुलीस नहीं होती मैंने का विजरियास हमारा तो यह आपके सामने गलियों में गुम रहे होते हैं यानि इससे ज्यादा अच्छी सुच्योशन से क्यूर है कहीं नहीं बाकी रही बात कि यह कह देना कि जी वहां से लोग यहां आकर वो कि किश्मीरी है वह यहां आए यह जाए वह यह उनका खिता है वह जब चाहें जब हो रही है वहां पर आपने बुरहानवानी को शहीद कर दिया लोग तीन माह से पूरा किश्मीर बंद है यह देशिदगर्दी है अपने हग के लिए बात करना अगर देशिदगर्दी है तो मेरा ख्याला फिर यह देशिदगर्दी तो बहुत सारी जगों पर हो रही है अप सार से जद्वजाइद कर रहे हैं और यह वाहिद युनाइटेट नेशन में यह वाहिद मसला है कि जो आज तक सतर साल से काइम है बाकी तो सारे नेटैलियेशन में एक नेगटिव प्रॉपेगंड़ा का अजाद कश्मीर से जिनरेट हो रहा है जलम तो यह चीज यह मैसिज जो हम कश्मीर से लेके जाएंगे डेट सो ममालक में कोशिश करेंगे यह पहुंचे और पाकिस्तान में भी पहुंचेगे बहुत शुक्रिया यही मैसिज लेने के लिए यहां पे आयें कि यहां के कश्मीरी वहां जाते हैं या वहां के यहां आते हैं फरक कोई नहीं क्यूंके यह उनका खिता है और वो हमारा खिता है और हम एक गुस्रेगे हैं जी प्रफेसर अब्दुल्खालिक साथ हैं इस मुझाफराबाद में हम मौजूद हैं इन से पूछेंगे कुछ सवाला जी प्रफेसर साथ अपी पिछले दिनों एक बड़ी हैवी शैलिंग देखी और हमने देखा एलो सी पर सुरक जंडे पाकस्तान की से लहराए गए कि आप आज हमेल Ilka रहा है तो हम आपको जवाब देते हैं तो जवाब हमारी तरफ से साथ वो फाइट कर रहे हैं, उनकी फाइट सिर्फ ये सेंड्स की है, पत्थर हैं, सोटियां हैं, और इस तरह के उन्होंने वहाँ पर ये किया है, लेकिन उसके बार मारे फाइज ने बर्पूर जवाब दिया है, और मुदी सरकार ने जूटे इल्जामात लगाने के बावज किश्मीर के जवानों की हर वकत उनके मराल बरंद रहे हैं, कभी भी वो डिमराल नहीं हुए हैं, और इन्शाला आइंदा भी नहीं होंगे, और ये कहीं, ये कुछ भी करें, ये कई दफा, ये उन्सो न्सो पानमे में भी, उन्सो दोजार एक में उन्होंने बड़ी शेलि दोजार आठ में जो सीजफाइर का अग्रीमेंट हुआ, इंडिया न इसको तस्लीम किया, उस अग्रीमेंट को तोड़ कर इन्होंने फिर से शेलिंग शुरू की, जवाबी तोर पर गुमु की खानी पड़ी, लेकिन उसको तोड़ने के बाद, कोई इनसे पूछने वाला नहीं है कि आपने कैसे अग्रीमेंट को तोड़ दिया? पाकिस्मीरी जिन्दा है और आएंदा के लिए वो यह हम अपना अलाका जूर आजाद करवाएंगे, इस ही महमारी बलाई है, और मैं पाकिस्तान और पाकिस्तान से भी यह गजाज करता हूं, कि वो इनकी माली, इखलाकी और इस तकी सपोर्ट को जारी रखा जाए, ताके पाकिस्तान के हिस्तों में जो टूरिजम है, उसके मुकाबले में अदाद किश्मीर में जो हुसें ने देखा और देख रहे हैं, उसमें जितना टूरिजम होना चाहिए था, आपको क्या लगता है, क्या ठीक है? क्या होना चाहिए, लेक्शन हो रहा है, मैं जो जिम्हादार लोग हैं, जो चाहे असंबली के अंदर नहीं बाइर हैं, जो चाहे कोई भी जो नहीं पर फॉरूम से रख़ते हैं, वो पनी जिम्हादारी से बिल्कुल पूरी नहीं कर रहे हैं, और मैं जितनी सवलियात यहा जोना इस्तेमार में नहीं लाए जा रहा है फिर मीडिया के वाले से लोगों की तवज्ज़ इस तरफ नहीं बफदूल कुराई जा रही और लोगों को इस तरफ रागब नहीं किया जा रहा अब आप यह हम यूनी टीवी के लोग आगें आपके पास तो अब आप बताएं के और क्या मसाइल है यहां पर एक तो यह है कि हमारा कुदर्दी उसन मुझूद है पाड़िया मुझूद है यहां पर जितने भी वो पार्क जो कराची में बनाते हैं और टिफिशल यहां पर कुदर्दी मुझूद है जए उनको अगर यूटिलाइज किया जाए तो मैं समझदों कि फूरा है के जो ना वो सारा पार्क ही है इसको आप इसको आप समझ ले पूरे कि श्मीर को समझे ले आप इसको आप जो वह यह आईशा पार का पाकिस्तान वरबीकियों उपर अड़े, में ये काम करते हैं, ये हमारी किश्मीरी डिश गुष्टाब है, इसको हम बनाते हैं पत्थर पे गूट कर, और इसमें मसाले मोटी लाजी, गरम मसाला, काली मरेच, ये बगएरा दें इसके बनाते हैं, ये किश्मीरी डिश है, शु ये, किश्ताबा है, किश्मीरी डिश गुष्ट को ड़ता है, ये पत्थर पे रह रखके इसको त्यार करना पड़ना पड़ता है, पत्थर में उस появалась कूष्ट जो, तो ये पिर किश्मीरी डेश जो है, ये तियार होते है, ऊसके बद रख कुश्ट का गोश्मीरी डिश कुट के इसको बनाना पड़ता है फिर इसको दही में इसको फिर दही में दही में इसको फिर बनाना पड़ता है यह जखनी हो जाती है किश्मीरी पाकिस्तानी किश्मीरी डेश है यह मेरे वादी को किसी की नजर ना लगे मेरे दुश्मन की इसको जरब ना लगे ये दुआ भी है ये तमना भी है और यही हम कर भी रहे हैं कश्मीर में आज हम जाते वे ये मैसिज लेके जाना चाहते हैं कि ना सर्फ ये कि कश्मीर में हुसन है बलके अमन भी है पैलिट गनों से भूनने वाले उस हिंदुस्तान फौज को ये मैसिज चले जाना चाहिए कि उन्होंने जो जुल्म और बर्बरियत की मंडे हिंदुस्तान ने आजाद कश्मीर से बरक्स ऑक्यूपाइट कश्मीर में सजा रखी है यहां आके अमन देखो यहां के देखो कि क्यों मचल रहे हैं आक्रिपाइट मकबूजा कश्मीर के लोग यहां के देखो कि क्यों मचल रहे हैं यहां और वहां के लोग एक दूसरे से मिलने के लिए वज़ा है कि यहां अमन है वज़ा है कि यहां पे मासूमियत है वज़ा है कि यहाँ पे आज भी हर किसी की आँखों में खुशी है आपकी तरफ अगर एक भेड का बच्चा भी जाता है तो आप उसे भी गोली मार देते हैं आपको इतना खौफ है किश्मीर की सरदों से, किश्मीरियों से, पाकिस्तानियों से उस खौफ की फिजा को यहाँ पे हमने बिलकुल नहीं देखा बल्गे इसके बरक्स लेका, जिसकी खुशी आप तक पहुचाना चाएं इसका हुसन पहुचाना चाएं, बरफ पोश्ट, पहाड़ियाँ आपको दिखाना चाएं बताना चाहते हैं कि यहां पे बहुत सी ऐसी चीज़े हैं जिसके लिए गर्मिन्ट को बहुत से काम करने की जरूरत है बताना चाहते हैं कि यह हुसन आप तक पहुचाने के लिए हम यहां पर हैं बताना चाहते हैं आपको कि यहाँ पे कुछ कम्या है उन कम्यों को दूर करने के लिए आपकी निजरों से एक बार खुदा की खुदाई खुदा का हसन शेयर करना चाहते हैं बहुत शुक्रिया आज के लिए आज किश्मीर से जा रहे हैं वापिस आएंगे आपकी किश्मीरे हमारे हमारे किश्मीर में इंसाइट पाकिस्तान वे डॉक्टर मारा में अपनी ओसमार अरबानी को अजासत दीजिए खुदा हाफिस